जमू कश्मीर परदेश कॉंग्रेस ने परदेश में आतंगबाद के भड़ते मामलों को लेकर चिंता व्यक्त की है और सरकार से आतंगबाद के खिलाफ कड़े कदम उठाने की बात कही है जमू में आयोजीत एक पत्रकार वारता में परदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष रमन भला ने कहा कि पिछले कुछ महीनों से जमू कश्मीर में आतंगबाद के मामलों में भड़ उत्री हुई है खासकर पीर पंजाल, शेत्र के जिला, पुंच और राजोरी में कई आतंगबादी हमले हुए हैं उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस नेता रविंदर शर्मा ने राजोरी जिले के नारला इलाके का दोरा किया और वहां के लोगों से मुलाकात की आपको बता दें कि नारला वही इलाका है यहां पिछले मंगलवार को आतंगवादियों और सुरक्षबलों के बीच मुटबेड हुई थी इस मुट्वेंड में सुरक्षवनों ने दो आतंगवादियों को मार गिराया था वहीं सैना का एक जवान शहीद हो गया था और एक पुलिस एस पियो सहीद तीन अन्य घायल हुए थे रमन भल्ला ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी मांग करती है कि सरकार इन इलाकों में सुरक्षा विवस्ता की समिक्षा करे और जरूरत वाले इलाकों में सुरक्षा चोकियां बनाए वो दिखाता है कि कही ना कही सरकार ऐसे चीजों पे काबू करने में फेल यहां पे हुए और लांड आडर प्राबलों को देखे जो चर्मरा गई है उसके लिए सीरियसनेस कांगर्स दिखाती है और मांग करती है कि सरकार उसकी तरफ ध्यान अपना कर्षित करे और ऐसे आइसे लेटिड प्लिस जहां पे स्कूर्टी पिकड की होने की ज़रूरत है डिले ना करें विले डिफेंस कमेटिये को स्टैंसर नहीं यहां पे करें ताकि लोगों का कांफिडेंस लेवल बढ़ पे और ऐसी बारदाद डांगरी जैसी बारदाद कहीं ना देखने को यहा यहां पे हुआ अब डिले यहां पे होगा देर से आया है लेकिन हम सब लोग उनका समर्तन करते हमारी पार्टी की नेशन लेवल की लीडर्शिप इस मुद्धे पर उनके साथ खड़ी है